नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, History लेक्चर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसे प्रश्न पर बात करने वाला हूं जो राजस्थान में शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी करने वाले प्रत्येक विद्यार्थी के मन में आज है और वो काफी असमंजस की स्थिति में है। हर घंटे दर्जनों मैसेज मेरे पास टेलीग्राम पे आ रहे हैं, यूट्यूब पे कमेंट आ रहे हैं कि सर हम REET की तैयारी करें, 2nd Grade की तैयारी करें या 1st Grade की तैयारी करें। 1st Grade की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के मन में भी एक नया प्रश्न उभर कर आ गया है कि सर अब हम Assistant Professor की तैयारी करें या 1st Grade की तैयारी करें। तो बहुत सारे विद्यार्थी असमंजस में हैं और उनकी दुविधा मैं बिल्कुल समझ सकता हूं, क्योंकि एक साथ इतनी वैकेंसीज आ गई हैं, क्योंकि राजस्थान में अगले साल चुनाव होने वाले हैं, तो गवर्नमेंट चाहती है कि सारी वैकेंसीज वो समय पर कंप्लीट करवाएं और जल्दी वैकेंसीज शुरू करवाएं, ताकि कभी कोई अड़चन किसी वैकेंसी में आती है तो भी उसको चुनावों से जो आचार संहिता अगले साल लगेगी उसमें काफ़ी समय है अभी, उससे पहले पहले कंप्लीट करने की कोशिश। और उसी कवायद में आप देखेंगे कि जुलाई में REET का आयोजन होने वाला है, उससे पहले ही सरकार ने 2nd Grade के लिए बोल दिया है। साथ ही आरपीएससी के द्वारा जो 1st Grade की वैकेंसी है उसके बारे में कई दिनों से कवायद चल रही है और कहा जा रहा है कि उसकी भी विज्ञप्ति आने ही वाली है। और अभी Assistant Professor की 1000 पदों के लिए मंजूरी दे दी गई है, तो उसकी विज्ञप्ति भी आ सकती है। तो आज मैं आपसे कुछ ईमानदारी से बात करने की कोशिश करूंगा, जितना मुझे अनुमान है, जितना मुझे पता है उसके हिसाब से। ऐसा तो देखिए, यदि आप ये सोचते हैं कि मैं आपके सामने बैठा हूं और आपको ये बता दूंगा कि भाई फलानी तारीख को तो ये एग्जाम होगा, उसके बाद में ये एग्जाम होगा, उसके बाद में ये, इतना तो नॉलेज मुझे भी नहीं है, लेकिन आपकी समस्याओं को कुछ हद तक सुलझाने की मैं कोशिश करूंगा। बात करते हैं 1st Grade की। <clears throat> जिन विद्यार्थियों ने पिछली बार 1st Grade का एग्जाम दिया था और यदि उनका सिलेक्शन 10, 20, 25 नंबर, 30 नंबर के अंतर से रह गया है, तो उन विद्यार्थियों को 1st Grade के लिए दोबारा प्रयास कर लेना चाहिए। इसका कारण एक ये भी है, देखिए मैं डायरेक्ट कोई बात नहीं कह सकता, लेकिन आपने भी ऐसे स्क्रीनशॉट देखे होंगे जिसमें जीके का जो फर्स्ट पेपर था उसमें कई विद्यार्थियों ने मतलब अभूतपूर्व अंक प्राप्त किए थे। मतलब ऐसे ऐसे विद्यार्थी थे जिनके सेकंड पेपर में 50% भी नहीं आ रहे और उन्होंने फर्स्ट पेपर के अंदर 90 90 95 95% अंक अर्जित किए थे। अब वो उनका ज्ञान था या विशेष उपलब्धि थी या क्या थी उसके बारे में मैं बात नहीं करूंगा, आप समझदार विद्यार्थी हैं, आप समझ जाएंगे, कोई छोटे बच्चे आप नहीं हैं। तो अब की बार देखिए संभावना तो बिल्कुल यही है कि फेयर गेम होगा अब की बार एक, जिस प्रकार अभी REET में हुआ वैसा कुछ नहीं होगा। और या मैं कहूंगा आपको कि सबसे यदि फेयर कोई चांस बना है भर्तियों के होने का तो अब की बार बना है, क्योंकि इतनी धरपकड़ हुई है, लोग पैसे लेने से देने से भी डरेंगे अभी। तो एक बहुत ही अच्छा मौका इन चार जो वैकेंसीज हैं इनमें विद्यार्थियों के सामने आने वाला है। हमारे आसपास के बहुत विद्यार्थी 1st Grade में सिलेक्ट हुए बिना पैसे दिए, लेकिन उनके भी मैंने देखे कि जो जीके का फर्स्ट पेपर था उनमें किसी के 95 नंबर थे, किसी के 98 थे, कोई 100 तक पहुंचा, लेकिन चूंकि उनका सब्जेक्ट बहुत स्ट्रॉन्ग था तो वो क्लियर कर गए। यदि ऐसा नहीं होता, यदि मतलब जो विद्यार्थी पिछली 1st Grade में सेलेक्ट हुए हैं वो बहुत इंटेलिजेंट थे, मतलब उसकी आधे से भी कम पोस्ट होती तो भी वो सेलेक्ट होते।
तो इसलिए 1st Grade में पिछली बार यदि कोई विद्यार्थी 10, 20, 25 नंबर से रहा है तो वो ये मानिए कि आप निश्चित रूप से उस भर्ती में सेलेक्ट होने के योग्य थे और आप दोबारा प्रयास करेंगे तो आपकी पूरी पूरी संभावना है कि आप सेलेक्ट हो जाएंगे निश्चित रूप से। आप मेरी भावना समझ रहे होंगे। और मैं बात बताते समय कमी कहा करता हूं, लेकिन आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया कीजिए। मैं समय समय पर पढ़ाता भी हूं आपको और ऐसी ऐसी न्यूज़ भी आपके लिए लेकर आता हूं, तो सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइबर बढ़ेंगे तो मेरा भी थोड़ा सा मोटिवेशन बढ़ेगा। अब बात करते हैं REET की। अभी जो REET का एग्जाम हुआ है पिछले बार वाला, उसमें यदि आपके कहीं भी आपको 125 से ऊपर नंबर आपने प्राप्त किए हैं या 120 से भी ऊपर प्राप्त किए हैं, तो ये मान लीजिए कि आप पूरी तरह से दौड़ में हैं। और ऐसा नहीं है कि जिसने 120 प्राप्त नहीं किए उसका कोई नंबर ही नहीं है। आप कभी भी एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के उसको कवर कर सकते हैं। अभी तो टाइम है, उसमें तो पात्रता परीक्षा भी होगी और उसमें मेन एग्जाम भी होगा, तो उसमें काफी समय है, तो उसमें कितना भी बड़ा गैप हो वो कवर किया जा सकता है। तो जो विद्यार्थी REET के लिए पूरे जी जान से पहले लगे हुए थे और वे चाहते हैं कि भाई येन केन प्रकार ने एक जॉब हमें सरकारी मिल जाए, तो उनको मैं सजेस्ट करूंगा कि उनको REET की ओर जाना चाहिए, उन्हें एक और प्रयास करना चाहिए। लेकिन REET में जो कि अभी एक क्लियर नहीं हुआ है, वो क्लियर होगा तो मैं आपको कुछ बेहतर तरीके से सजेस्ट कर पाऊंगा कि भाई अभी तो ये लग रहा है कि पात्रता का ही एग्जाम होगा जुलाई के अंदर, और फिर अगला एग्जाम होने तक 2 4 5 महीने का समय और लग सकता है। तो यदि इतना लंबा समय लगता है तो 60% जो पात्रता है या 55% है वो तो आप अर्जित कर सकते हैं। तो उस पर, उस न्यूज़ पर आप नज़र बनाए रखना। मैं भी जैसे ही कोई अपडेट आएगा उसमें उसके बारे में आपको बताने की कोशिश करूंगा कि भाई यदि सिर्फ पात्रता है जैसे पहले हुआ करती थी तो और उसके कहीं अंक आगे नहीं जुड़ेंगे तो आपको उसके लिए बहुत ज़्यादा प्रयास करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पात्रता आप अर्जित कर लेंगे। लेकिन जिनका पूरा जो अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए पूरा ही अपना समय दे रहे हैं, REET के बा-, बारे में बात कर रहा हूं, तो उन विद्यार्थियों को बहुत ज़्यादा हल्के में भी इसको नहीं लेना है। ऐसा इसलिए है कि पात्रता परीक्षा में हो सकता है अभी जो REET का हुआ उससे थोड़ा सा टफ पेपर आए, जैसे पहले आरटेट वगैरह हुआ करता था, थोड़ा टफ आता था पेपर, तो आपको बिल्कुल भी उसको नहीं छोड़ना है। तो जो विद-, अब-, अभ्यर्थी जिनको लगता है कि हम REET के बा-, REET में अपना पूरा योगदान दें तो हम REET क्वालिफाई कर सकते हैं और REET की जो मेन एग्जाम उसको भी क्वालिफाई कर लेंगे, क्योंकि वैकेंसीज बहुत हैं। आप देखेंगे वैकेंसीज की संख्या बिल्कुल भी कम नहीं है। आप फॉर्म पर मत जाइए कि 10 लाख 15 लाख, उस पर मैं बात नहीं करूंगा, इतने अभ्यर्थियों को तो कभी भी नौकरी नहीं मिलेगी। लेकिन अभी भी हम देखें तो पोस्ट की संख्या बहुत ज़्यादा है और जो ईमानदारी से तैयारी करेंगे और जो योग्य, अ, विद्यार्थी हैं उनका चुनाव जरूर होगा और हम एक फेयर एग्जाम की उम्मीद कर रहे हैं अब की बार। अब बात आती है 2nd Grade की। तो कई जैसे सब्जेक्ट में हमने आज लिस्ट देखी, 1600 से 1800 पद है, हिंदी में कम है, बाकी 1600, 1800, 1500 इसके आसपास पद हैं, तो उसमें भी पदों की संख्या ठीक है। तो जिन विद्यार्थियों की अपनी सब्जेक्ट पर पकड़ है या पहले भी 2nd Grade के लिए तैयारी कर चुके हैं और उस जो सिलेबस है वो उनका ठीक तरीके से थोड़ा पढ़ रहे हैं, तो वो REET की बजाय 2nd Grade के भी और जा सकते हैं, 2nd Grade की तैयारी करते रहे और REET का जो पात्रता परीक्षा है उसके लिए कुछ महीने, एक महीने दो महीने तैयारी कर सकते हैं। और बहुत कुछ यदि आप 2nd Grade के लिए तैयार करेंगे तो लगभग लगभग आपका REET के लिए भी तैयार हो जाएगा और आप पात्रता परीक्षा आपकी जो है वो क्लियर हो जाएगी और फिर आप डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा एग्जाम कब होगा। अभी देखिए, आप आज मुझसे पूछें कि सर बताइए कि 2nd Grade का कौन से महीने में होगा, अभी गवर्नमेंट तो कह रही है कि जुलाई तक हो जाएगी कंप्लीट, लेकिन मुश्किल रहता है, हो भी जाए। कई बार आपने देखा है कि ऐसी ऐसी परीक्षाएं हुई हैं कि विज्ञप्ति में डेट आई है और उसी टाइम पर परीक्षा भी हुई है। कई बार ऐसा है कि विज्ञप्ति में डेट आने के बाद भी एक साल बाद तक परीक्षा नहीं हुई। तो इसमें 100% आपको कोई भी नहीं बता पाएगा। आप मेरा चैनल देखिए, किसी और का चैनल देखिए, किसी का भी देखिए, वो आपको कोई 100% श्योरिटी कैसे कोई दे सकता है? आप ये बताइए कि कौन सा एग्जाम किस महीने की किस तारीख को होगा या किस महीने में होगा, 100% नहीं बता सकते, लेकिन आपको अपना चुनाव करना है। इसी प्रकार से यदि Assistant Professor और 1st Grade के लिए बहुत सारे ऐसे हैं जो पहले से सेलेक्ट हुए हुए हैं 3rd Grade में, 2nd Grade में, और वो 1st Grade और Assistant Professor की तैयारी कर रहे हैं, तो उन विद्यार्थियों के लिए मैं इतना ही कहना चाहूँगा, जैसे मैं हिस्ट्री पढ़ाता था आपको, और हिस्ट्री में यदि आप देखें तो जो सब्जेक्ट का सिलेबस है वो लगभग लगभग सेम है, थोड़ा बहुत अंतर है। जैसे आपने दर्शन वगैरह, वो थोड़ा सा इतिहास दर्शन वगैरह, हिस्टोरियोग्राफी का जो पोर्शन है वो अलग से आता है, या वर्ल्ड हिस्ट्री में कुछ एक दो टॉपिक इधर उधर हो सकते हैं। तो आप पीएजी 1st Grade और Assistant Professor में कंफ्यूज हैं तो आप अपनी तैयारी करते रहें सब्जेक्ट की, और फर्स्ट पेपर पर आप थोड़ा सा वेट एंड वॉच खेलिए कि भाई कौन सी वैकेंसी पहले आ सकती है, कौन सी बाद में आ सकती है। पहले 1st Grade ही कंप्लीट होने की संभावना है, तो आप उस पर यदि देखिए कोई जिसके पास अभी जॉब नहीं है तो उसको मैं कहूँगा कि भी Assistant Professor की बजाय वो 1st Grade पर ज़्यादा फोकस करे। जिसके पास पहले से जॉब है 3rd Grade 2nd Grade, वो अपना फ्री होके गेम अपने हिसाब से ले सकता है कि वो चाहे कि नहीं 1st Grade नहीं लगेंगे तो Assistant Professor लगेंगे। तो ऐसी कोई सोच है तो उसको घबराना नहीं चाहिए। इतिहास की मैं बात करूं तो वैकेंसीज भी 90-91 है, तो वो भी Assistant Professor के लिहाज से कम नहीं है। लेकिन कोई 1st Grade और Assistant Professor में चाहता है कि इनमें से कोई एक मिल जाए तो भी ठीक है, तो उनको मैं कहूंगा कि 1st Grade की ओर जाना चाहिए, चांसेस ज़्यादा हैं। आपको थोड़ा सा प्रायिकता देखनी चाहिए कि किसमें ज़्यादा चांस बनते हैं। जैसे आप REET में देखेंगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं आपकी बार, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पोस्ट हैं। तो सेकंड लेवल REET के लिए यदि कोई तैयारी करता है, पहले तैयारी कर रहा है, अच्छी तरह से उस सिलेबस को कवर कर चुका है, अभी भी वो उसके बारे में पढ़ रहा है, तो उसको बहुत ज़्यादा लालची होने की ज़रूरत नहीं है। वो REET पर अपना फोकस करे और थोड़ा इंतजार करे कुछ दिनों तक और कि थोड़ी सी बात क्लियर हो कि कौन सी वैकेंसी पहले या बाद में होने वाली है। REET का तो लगभग लगभग आप मान लीजिए कि जुलाई के आसपास से REET हो सकती है। तो ये आपको खुद को तय करना है। मेरे जैसे जो अध्यापक हैं वो आपको थोड़ा सा गाइड कर सकते हैं, आपको पढ़ा सकते हैं, लेकिन आपको मतलब दो तीन नावों की सवारी नहीं करनी है कि आप सोचें कि 1st Grade की भी किताब ले आए, सेकंड की भी ले आए, REET की भी ले आए, कुछ दिन आपने REET पढ़ा फिर कुछ दिन आप 1st Grade की, ऐसे मत करें आप। REET आपका फोकस है तो REET पे ही आप लगे रहें। 2nd Grade का थोड़ा थोड़ा आप हो सकता है कि एग्जाम किस हिसाब से हो, या पात्रता वाली जो मैंने आपको बात बताई कि पात्रता परीक्षा ही यदि REET वाली हो रही है तो आप उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देकर और 2nd Grade की ओर भी जा सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप साथ ही REET में लगे हुए हैं, साथ ही 1st Grade के अंदर लगे हुए हैं, तो वो आपके लिए बहुत मुश्किल खड़ी कर देगा और कहीं बाद में आपको पछतावा नहीं हो। तो ये आज आपको डिसाइड थोड़ा सा कर लेना है, मन में थोड़ा सा बैठा लेना है और उसी हिसाब से आपको तैयारी करनी चाहिए। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, थोड़ा हेल्पफुल लगा है, तो आप लाइक और कमेंट जरूर कीजिए। और भी आपकी कोई समस्या है तो आपको मैं सुलझाने की कोशिश करूंगा समय समय पर। और मैं 1st Grade के लिए जैसे मैथ्स अभी पढ़ा रहा फर्स्ट पेपर के लिए, और इतिहास का पोर्शन भी मैं पढ़ाऊँगा, ऐसे ही मैं REET के लिए भी पढ़ाने की कोशिश करूँगा। समय समय पर आपको किताबों के बारे में भी जानकारी देता रहूँगा, चाहे मेरे ऊपर कितना भी प्रेशर आता रहे कि किताबों के बारे में, अ, प्रलोभन आते रहें या दबाव आता रहे, लेकिन मैं एक अच्छी किताबें जिन विषयों के बारे में मैं जानता हूँ उनकी किताबों की राय भी आपको देता रहूँगा। धन्यवाद।